स्वागत है आप सभी का science and fun पे, जहाँ पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो आज का जो सेशन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खासकर उन बच्चों के लिए जो कि NEET एस्पिरेंट्स हैं, जिनको NEET का एग्ज़ाम देना है, चाहे वो ड्रॉपर हो, चाहे वो अभी इलेवेंथ में आए हों, बट उनका सपना है NEET क्रैक करना। तो सर आपको पता होगा कि NEET के एस्पिरेंट्स जो होते हैं उनके लिए सबसे डिफ़िकल्ट जॉब जो होती है वो physics पढ़ना होता है।
physics होती है।
ऑब्वियस सी बात है उनको biology अच्छी लगती होती है, इसलिए वो biology की फील्ड में ही आगे जा रहे हैं, तो वो उसको दिल लगा के पढ़ते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं उनकी physics जो है, मैं हमेशा से देखता हूँ उनको फोबिया होता है, physics से उनको डर लगने लग जाता है, या फिर physics उनको मुश्किल लगती है। अब physics के मुश्किल लगने के पीछे के कारण काफ़ी हो सकते हैं, लेकिन एक मेजर कारण जो हमेशा से देखने को मिला है वो सर ये है कि जो physics के डर है वो इसलिए डेवलप होता है क्योंकि उनके पास मैथ्स नहीं होती। तो मैथ्स के कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं सर जो कि हमें बच्चों को पढ़ाने पड़ते हैं, आपको भी पता है, क्योंकि अगर वो टॉपिक्स बच्चों को नहीं आते होंगे मैथ्स के, कुछ टॉपिक्स इलेवेंथ के मैथ्स के हैं वो सर आपको डिटेल में बताएंगे, कुछ टॉपिक्स ट्वेल्थ के मैथ्स के हैं जो अगर आपको नहीं आते होंगे तो आपकी physics कहीं ना कहीं डिफिकल्ट हो जाएगी।
जी सर।
हम आपको ये नहीं कह रहे हैं कि मैथ्स लेना ज़रूरी है physics पढ़ने के लिए, ऐसा नहीं है। विदाउट मैथ्स वाले बच्चे भी ऑब्वियसली बात है physics पढ़ते आए हैं काफ़ी सालों से, लेकिन उनकी physics को Strong करने के लिए उनको कुछ बेसिक मैथ्स के चैप्टर्स कह लो या टॉपिक्स कह लो पढ़ने होंगे। वो सर आपको बताएंगे कि वो टॉपिक्स कौन कौन से हैं जो आप सबको पढ़ लेने चाहिए। अगर आप अभी इलेवेंथ में आए हो तो अभी से शुरू हो जाओ, और अगर आप ड्रॉप आउट हो, ड्रॉपर हो, तो आपको सबसे पहले physics पढ़ाई की शुरुआत करने से पहले वो मैथ्स के टॉपिक्स के ऊपर ग्रिप बना लेना शुरू कर देना चाहिए आज से। तो सर आपको बताएंगे कौन कौन से टॉपिक्स हैं, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा एक आइडिया दे देता हूँ कि मैथ्स की इंपॉर्टेंस कहाँ कहाँ पे है physics को पढ़ने के लिए। जैसे कि फॉर एन एग्जांपल आप सबने पढ़ा हुआ है कि अगर मेरे पास ये नाइन्थ का टॉपिक है, सब बच्चों को याद होगा, यहाँ पे टाइम है, यहाँ पे वेलोसिटी है, और ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ है, स्ट्रेट लाइन ग्राफ है। और अगर मुझे इसके नीचे का एरिया निकालना है तो मैं एरिया ऑफ ट्रापीजियम या area of rectangle plus triangle कर सकता हूँ। बट इमेजिन करो कि अगर आपके पास वेलोसिटी टाइम ग्राफ कुछ ऐसा आ गया, ऐसा आ गया, कर्व आ गया, तब आप बताओ कि यहाँ पे आप इसका एरिया कैसे निकालोगे। तो इलेवेंथ क्लास का बच्चा जिसने अभी तक मैथ्स शुरू नहीं किया, physics शुरू नहीं किया, उसको इसका आंसर नहीं आता है। लेकिन एक टॉपिक है मैथ्स का जो कि सर आपको बताएंगे, वो टॉपिक से आप कर्व चीज़ों का एरिया निकालोगे। अब मैथ्स में इसकी इतनी ज़रूरत नहीं है, टॉपिक मैथ्स का है, लेकिन मैथ्स एक सर बेसिकली मैं हमेशा बच्चों को बोलता हूँ मैथ्स एक ऐसा टूल है जो कि हेल्प करता है physics को पढ़ने में। तो यहाँ
मेरे हिसाब से तो मैथ्स का जो ओरिजिनेशन है, बहुत सारे कॉन्सेप्ट का ओरिजिनेशन वहाँ है जहाँ पे physics में हम अटके होंगे, और वहाँ पे जैसे आयोटा हो गया, बहुत सारी चीज़ें मैं बच्चों को बताता हूँ कि वो है।
आठ के है, यस
और एक बात और ऐड मैं यहाँ पे करूँगा, जैसे सर ने कहा कि कई बच्चों की physics इसलिए वीक है क्योंकि उनका मैथ्स है नहीं या मैथ्स लेनी ज़रूरी नहीं है NEET वाले बच्चों के लिए। लेकिन मैं जब कुछ ऑफलाइन वाले बच्चों को या ऑनलाइन वाले बच्चों को पढ़ाता हूँ जिनके पास मैथ्स है, लेकिन वो फिर भी बायो को बहुत ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं, देना चाहिए भी, लेकिन मैथ्स को वो इतना ज़्यादा इग्नोर कर देते हैं क्योंकि उनको लगता है कि इसकी तो कोई इंपॉर्टेंस है नहीं, क्योंकि वो शायद इसलिए ले लेते हैं कि अगर भैया बायो में कुछ नहीं हुआ, neet में कुछ नहीं हुआ तो मैं जेई तो कर ही लूँगा या मैं बीएससी या बीटेक कर लूँगा। तो यहाँ पर मैं ये बस हम कहना चाह रहे हैं कि मैथ्स पूरी अगर नहीं भी पढ़ना चाहते तो ये टॉपिक को बिल्कुल सीरियसली लेकर आप पढ़ लो, अच्छे से पढ़ लो, तो आपकी physics बहुत Strong हो जाएगी।
बिल्कुल। और ऐसे ही एक छोटा सा आइडिया और दूंगा ताकि आपको पहले थोड़ा सा इंपॉर्टेंस भी फील हो कि मैथ्स पढ़नी ज़रूरी क्यों है। अब जैसे कि मान लेते हैं हमने नाइन्थ में पढ़ा हुआ है कि हम डिस्टेंस अपॉन टाइम निकाल के स्पीड को निकालते हैं। तो आप क्या करते हो, एक जर्नी का डिस्टेंस निकालते हो अपॉन में टाइम करके स्पीड, बट वो स्पीड एवरेज स्पीड होती है। बट अगर आपको एक पर्टिकुलर इंस्टेंट पे स्पीड निकालनी, उसके लिए आप कहोगे स्पीडोमीटर है, लेकिन इंसान कैसे निकाले, तो बहुत छोटे छोटे चेंजेस वहाँ पे निकालने पड़ते हैं, इतने छोटे चेंजेस कि मैनुअली उन्हें निकाला नहीं जा सकता। तो उसके लिए मैथ्स का एक टूल है। तो ऐसे बहुत सारे मैथ्स के टूल्स हैं जो physics में इस्तेमाल होते हैं। अब सर आपको बताएंगे कि मैथ्स के वो कौन कौन से टॉपिक्स हैं जो आपको पढ़ने बहुत ज़रूरी हैं और ईमानदारी से उन्हें पढ़ लेना physics अगर Strong करनी है तो।
जी सर, अभी जैसे आपने ये वाला आपने एग्जांपल दिया तो यहाँ पर ये तो बहुत आसान है, एरिया ऑफ ट्रेपीजियम से यहाँ निकल जाएगा। ये वाला जो एग्जांपल है ये एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन है। यहाँ पर आपको इंटीग्रेशन, डेफिनेट इंटीग्रल का ये टॉपिक है, तो वहाँ पर इंटीग्रेशन जो कि हम क्लास ट्वेल्थ में सीखते हैं, लेकिन उसमें बहुत कम सीखने को पड़ेगा। मतलब जो आप लोग neet वाले बच्चे हो जो मैथ्स पढ़ने हैं तो उसमें इतना ज़्यादा इंटीग्रेशन नहीं पढ़ना, बहुत कम इंटीग्रेशन पढ़ना है। और जो दूसरा भी आपने एग्जाम्पल दिया उसको हम डेरिवेटिव्स कहते हैं। बहुत छोटा सा एक टॉपिक है, बहुत आसान सा एक टॉपिक है। तो अभी मैं आपको एक लिस्ट दे रहा हूँ, उस लिस्ट को अगर आप फॉलो करते हो डीपली तो आपकी physics सुपर Strong हो जाएगी, ये हम गारंटी देते हैं। तो इसके अंदर हमें जो पढ़ने हैं वो मात्र पांच टॉपिक पढ़ने हैं आपको, सिर्फ और सिर्फ ये पांच टॉपिक पढ़ने हैं। पहला टॉपिक आता है आपका ट्रिग्नोमेट्री। अब देखो ट्रिग्नोमेट्री तो हर जगह लगेगी, इलेवेंथ क्लास की मैथ्स में भी लगेगी, आपकी इलेवेंथ की physics में लगेगी, ट्वेल्थ की physics में लगेगी, ट्वेल्थ की मैथ्स में लगेगी। तो अभी तक जो बच्चे टेंथ में थे या कोई बच्चा हो उसको ट्रिगोमेट्री के ये तीनों टॉपिक पढ़ने हैं। एक जो टेंथ में आप लोगों ने ट्रिगो पढ़ी, इलेवेंथ की ट्रिग्नोमेट्री और ट्वेल्थ की ट्रिग्नोमेट्री भी जो है वो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री है, ये तीनों आपको पढ़नी है। हाँ ठीक है, इतना डेप्थ में जाकर नहीं पढ़ना, लेकिन मेरी एडवाइस ये है कि उसको डेप्थ में पढ़ लो। टेंथ की ट्रिग्नोमेट्री बिल्कुल डिटेल में पढ़नी है, इलेवेंथ की ट्रिग्नोमेट्री बिल्कुल डिटेल में पढ़नी है, सारे के सारे फॉर्मूलेज याद करने हैं, हर एक चीज कन्वर्जन। अभी आप पढ़ना शुरू करोगे, मैं बहुत जल्द इलेवेंथ क्लास का ट्रिग्नोमेट्री सेशन यहाँ पर लेने वाला हूँ। टेंथ का ऑलरेडी लिया हुआ है, आप जाकर देख सकते हो, और वो दोबारा भी लेंगे, और ट्वेल्थ का भी इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री बहुत जल्द दूंगा। तो इसी ऑर्डर में करना है, पहले टेंथ, फिर इलेवेंथ और फिर ट्वेल्थ, क्योंकि ये इसी ऑर्डर में हम पढ़ते हैं।
डेरिवेटिव्स के अंदर भी देखा जाए तो दो प्रकार के डेरिवेटिव दो बारी आप पढ़ते हो, एक पढ़ते हो इलेवेंथ क्लास के अंदर और एक पढ़ते हो आप ट्वेल्थ क्लास के अंदर। ध्यान रहने वाली बात यह है कि आपको ट्वेल्थ का डेरिवेटिव नहीं पढ़ना है। ट्वेल्थ का डेरिवेटिव्स को आप स्किप कर सकते हो, आपको सिर्फ इलेवेंथ का डेरिवेटिव्स के जो बेसिक फॉर्मुलेज होते हैं, ट्रिग्नोमेट्री के बहुत बेसिक, सॉरी डेरिवेटिव्स के बहुत बेसिक फॉर्मुलेज होते हैं, जैसे चेन रूल, क्वोशंट रूल, आप जब पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा। बहुत बेसिक सा एक चैप्टर है इलेवेंथ क्लास का, वो आपको यहाँ पर क्रैक करना है और इसके अंदर भी थोड़ा बहुत ट्रिग्नोमेट्री लगेगा। तो जो हम आपको लिख कर दे रहे हैं आप उसको ऑर्डर में पढ़ें, पहले ट्रिग्नोमेट्री पढ़ें, फिर आप पढ़ें डेरिवेटिव्स को, उसके बाद इंटीग्रेशन पे आ जाएं। अब जब बच्चा इंटीग्रेशन का नाम सुनता है तो उसको लगता है कि भैया ये बहुत बड़ा वास्ट टॉपिक है, है लेकिन उनके लिए जो मैथ्स पढ़ रहे हैं, अगर आपको neet के लिए या physics Strong करने के लिए अगर आपको पढ़ना है तो मात्र पांच फॉर्मूले पढ़ लो, काम खत्म हो जाएगा। तो इसमें पहला फॉर्मूला जो आपको पढ़ना है वो है x की पावर n वाला, ठीक है जी। उसके बाद जब आपको पढ़ना है, दो फॉर्मूले हैं ट्रिगो वाले, साइन एक्स और कॉस एक्स वाला, ये दो पढ़ने हैं, ठीक है जी, कॉमा है। उसके बाद आपको पढ़ना है वन की बाय वन बाय एक्स वाला, उसके बाद आपको plus minus n d x वाला, और यहाँ पर एक और ऐड करूंगा जैसे के एक्स डी एक्स। और ये है अभी जैसे मैंने जो भी लिखा है ये है डेफिनेट इंटीग्रल। आपको डेफिनेट पढ़ना है। डेफिनेट में यहाँ पर एक लिमिट होती है, डेफिनेट में यहाँ पर एक लिमिट होती है, यहाँ पर एक लिमिट होती है, वो वाला काम करना है। इनडेफिनेट भी पढ़ना है, डेफिनेट, लेकिन सिर्फ पांच फॉर्मूले से रिलेटेड, ये पांच फॉर्मूले करने और कुछ भी नहीं करना, ठीक है जी। फिर आपको वेक्टर को पूरा पढ़ना है। इलेवेंथ क्लास में वेक्टर नहीं आता मैथ्स में, ट्वेल्थ क्लास की वेक्टर्स में पढ़ाया जाता है, ट्वेल्थ क्लास में पढ़ाया जाएगा, तो ट्वेल्थ क्लास का वेक्टर आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ना है। उसके बाद छोटे से टॉपिक है, वन डे टॉपिक होगा, लॉग एंटी लॉग, लॉग की values, natural log, log base ten, ये सारी चीजें आप समझ लो। टेंथ क्लास के अंदर लॉग नहीं पढ़ा, इलेवेंथ क्लास के अंदर मैथ्स में लॉग नहीं पढ़ाया जाता, ट्वेल्थ क्लास के अंदर लॉग पढ़ाया जाता है, एंटी लॉग नहीं पढ़ाया जाता, लेकिन आपको एंटी लॉग भी आना पड़ेगा, वो टेबल वेबल देखनी है। बाकी आशु सर भी आपको बिल्कुल पढ़ाएंगे कि लॉग एंटी लॉग टेबल कैसे देखते हैं, लॉग की वैल्यूज कैसे निकालते हैं और वो कैसे अफेक्ट करता है। तो इनकी बिल्कुल डिटेल, खास करके जब आप डेरिवेटिव ऑफ इंटीग्रेशन पढ़ोगे तो ये डिटेल जरूर पढ़ लेना कि डेरिवेटिव कब अप्लाई होगा और इंटीग्रेशन कब अप्लाई होगा। जैसे डेरिवेटिव कब अप्लाई होगा, जैसे सर ने बताया स्मॉल चेंजेस को करना, छोटे छोटे चेंजेस, ठीक है ना, छोटे छोटे चेंजेस को करना। और अब जो सर ने एक और एग्जांपल दिया था जहां पर एरिया निकालना है यानी क्यूमुलेट करना है, इंटीग्रेट करना है, चीजों को जोड़ना है, एड ऑन करना है, तो वहां पर इंटीग्रेशन का इस्तेमाल होता है, एरिया अंडर द कर्व्स वगैरह। तो ये पांच टॉपिक अगर आप बहुत अच्छे से पढ़ लेते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, पांच टॉपिक अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हो, ले लो बच्चों, तो आपकी physics जो है वो सुपर Strong हो जाएगी। अब आपको आशु सर बताएंगे आगे का बात।
तो Ushank सर ने आपको बताया कि यार ये टॉपिक्स आपको करने हैं। अब ये टॉपिक्स होंगे कैसे, तो आंसर है अगर मैं पेड बैच की बात करूँ तो वो तो होते ही रहेंगे, ठीक है ना। <clears throat> पेड बैच को थोड़ा साइड रखते हैं, वो तो ये टॉपिक्स ऑब्वियस से बातें होंगे ही होंगे वहाँ तो। लेकिन अगर मैं वाईटी की बात करूँ तो इन सब टॉपिक्स में से कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जो Ushank सर आपको करवाएंगे ही करवाएंगे, जो कि इलेवेंथ के टॉपिक्स हैं। जैसे कि ट्रिगो टेंथ की तो आपने पढ़ रखी होगी, वो तो आपको रिवाइज करनी है, प्लस इस चैनल पर टेंथ की ट्रिगो भी Ushank सर पढ़ाएंगे, इलेवेंथ की भी पढ़ाएंगे। तो अगर आप अभी इलेवेंथ के स्टूडेंट हैं और आपको ट्वेल्थ की ट्रिगो की ज़रूरत है तो अभी हम उसको होल्ड पढ़ा लेंगे, पहले हम टेंथ और इलेवेंथ की पढ़ लेंगे। To be very honest twelfth की ट्रिगो की आपको अभी उतनी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ट्वेल्थ में physics में ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है ना। डेरिवेटिव की बात रही तो ट्वेल्थ का तो पढ़ना ही नहीं है, इलेवेंथ का डेरिवेटिव भी Ushank सर आपको पढ़ाएंगे, बेसिक बेसिक मैं भी पढ़ाऊंगा आपको। और इंटीग्रेशन की बात रही, क्योंकि इंटीग्रेशन प्रॉपरली ट्वेल्थ का टॉपिक है मैथ्स का, लेकिन आपको इसकी ज़रूरत इलेवेंथ में पड़ने वाली है, तो इसके बेसिक फॉर्मूले मैं आपको करवाऊंगा। सर ने बताया आपको कि ये चार पांच फॉर्मूले को ज़रूरत है, तो मैं या Ushank सर हम में से कोई एक ये वीडियो आपके लिए बना देंगे ताकि आपको इलेवेंथ की physics में डिफिकल्टी ना आए। देखो इन शॉर्ट अगर आपको बोले तो आपकी physics को हम मुश्किल नहीं होने देंगे मैथ्स की वजह से एटलीस्ट। तो मैथ्स के सारे टॉपिक्स आपको यहाँ पे करा दी जाएंगे, बस आपको इस चैनल पर जुड़े रहना है और जो भी नोटिफिकेशन आए उन पर ध्यान रखना है ताकि आप कोई भी लेक्चर मिस ना कर दें या आप तक लेट ना पहुँचे, ठीक है ना। <clears throat> बाकी मिलते हैं इसी चैनल पे। अब लेक्चर्स आपके आते जा रहे हैं, आप उनको एक एक लेक्चर को पूरा पूरा देखें, कमेंट सेक्शंस में अपने रिव्यूज़ दें, टीचर आपसे क्वेश्चन पूछते हैं कमेंट सेक्शन पे उसका आंसर दें। और बस वाईटी पे भी अब हम बिल्कुल वैसे ही पढ़ाने वाले हैं जैसे कि हम लोग लास्ट ईयर पढ़ा रहे थे। तो मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में। Thank you so much, thank you.